Hello friends, fashionable crochet tutorial में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको सुंदर सा थालपोस बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स। इसके लिए हम ये देखिए फ्रेंड्स, इस थालपोस के लिए हमने यहाँ पर रेड कलर लिया है, थ्री प्लाई होने हमारा। फिर हमने यहाँ पर ये छोटी वाली मोतियाँ हमने ली है और फिर हमने यहाँ पे दस नंबर का क्रोशिया लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें धागे में नोट लगा लेनी है। फिर हमें यहाँ पे आठ चैन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। फिर पहले वाले में हमें यहाँ पे जॉइंट कर लेनी है इसे स्लिप स्टिच। फिर तीन चैन, इस सर्कल के अंदर हमें ट्वेंटी थ्री तेईस डबल क्रोशिया हमें बनानी है। ये जो एक्स्ट्रा धागा है इसे हमें हाइड करते हुए जाना है। और इस सर्कल के अंदर हमें ट्वेंटी थ्री तेईस डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। ये देखिए फ्रेंड, ये हमने यहाँ पे सर्कल के अंदर तेईस डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर जो तीन चैन हमने बनाया था वो हमारी ट्वेंटी फोर चौबीस डबल क्रोशिया यहाँ पे हमारी टोटल है। फिर जो हमारी तीसरे नंबर की चैन है वहाँ पे हमें इसे ज्वाइन कर लेना है स्लिप स्टिच। फिर तीन चैन, फिर उसकी अगली डबल क्रोशिया के ऊपर हमें डबल क्रोशिया बनानी है। ये हमने यहाँ पे बना लिया। फिर दो चैन, फिर जो हमारी अगली डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर उसकी अगली डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया। सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है और बीच में हमें दो दो चैन बनाना है। फिर दो डबल क्रोशिया बनानी है, एक, फिर अगली वाली में दो, फिर दो चैन, फिर अगली दो के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है, फिर दो चैन बनानी है, फिर अगली दो के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनानी है और बीच में हमें दो दो चैन बनाना है। तो इस प्रोसेस से हमें दूसरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पे तीसरे चैन पे से ज्वाइन कर लिया स्लिप स्टिच। फिर जो हमारा दूसरा डबल क्रोशिया है यहाँ पर भी हमें स्लिप स्टिच बनानी है। फिर जो हमारा स्पेस है यहाँ पर भी स्लिप स्टिच, हमें इस स्पेस पे आनी है। तो सभी पे हमने यहाँ पे स्लिप स्टिच बनाया, बना लिया है। फिर यहाँ पर हमें तीन चैन, इस स्पेस में हमें पांच डबल क्रोशिया हमें बनानी है। ये हमारी पहली डबल क्रोशिया है। इसके बाद फिर हमें चार डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये हमने यहाँ पे बना लिया। फिर लूप को हमें लंबा करना है। यहाँ पर हमें एक मोती ऐड कर लेनी है।
फिर जो अगला स्पेस है, फिर हमें यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये हमने यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया बना लिया। फिर हमें यहाँ पे मोती ऐड कर लेनी है। फिर जो हमारा अगला स्पेस है, फिर हमें यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया बनानी है। इसी प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर हमने स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन कर लिया। फिर हमें यहाँ पे जितनी भी डबल क्रोशिया है सभी के ऊपर हमें डबल क्रोशिया बना लेनी है। तीन चैन, सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। ये हमने यहाँ पे सभी डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बना लिया। फिर हमें यहाँ पे लूप लंबा करना है, फिर हमें मोती ऐड कर लेनी है। ये हमने यहाँ पे मोती ऐड कर लिया। फिर यहाँ पे हमारी जितनी भी डबल क्रोशिया सभी के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे बना लिया सभी के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया। फिर हमें लूप लंबी करनी है, फिर हमें यहाँ पे एक मोती ऐड कर लेनी है। ये हमने यहाँ पर मोती ऐड कर लिया। फिर हमें अगले डिजाइन में फिर सेम प्रोसेस है, सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें डबल क्रोशिया बना लेनी है एक एक। फिर हमें मोती ऐड करनी है। फिर अगली में फिर हमें सभी डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है, फिर एक मोती हमें ऐड करनी है। इसी प्रोसेस से हमें इस लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। स्लिप स्टिच से हमने यहाँ पे इसे ज्वाइन कर लिया है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया हमने बना लिया। इस लाइन में हमें दो टाइम मोती हमें ऐड करनी है, तो लूप को हमने लंबा कर लिया है। फिर हमें यहाँ पे एक मोती ऐड करनी है, एक, फिर लूप को लंबा करना है, दूसरी वाली मोती हमें यहाँ पे ऐड करनी है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। ये हमने सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने बना लिया एक एक डबल क्रोशिया। फिर हमें यहाँ पर मोती ऐड करनी है, एक, दो। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। तो इसी प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पे इसे ज्वाइन कर लिया। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर ये जो दो मोती हमारी के बीच में जो स्पेस है, यहाँ पर हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर लूप लंबी करनी है हमें। फिर हमें यहाँ पर एक मोती बना ऐड करनी है, मोती ऐड करनी है हमें। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें यहाँ पे एक एक डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है।
ये हमने यहाँ पर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर हमें यहाँ पे लूप लंबी करनी है और फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड कर लेना है। फिर इन दोनों के बीच में एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है। फिर लूप लंबा करना है हमें और फिर एक मोती हमें यहाँ पर ऐड करनी है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है। तो इसी प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। फिर हमने यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लिया। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने यहाँ पर एक एक डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर हमने यहाँ पर एक मोती ऐड कर लिया है। फिर जो हमारा ये एक डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर हमें तीन डबल क्रोशिया बनानी है। एक, दो, तीन। फिर लूप को लंबा करना है, यहाँ पर हमें एक मोती ऐड करनी है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बना लेनी है। ये हमने यहाँ पर मोती ऐड कर लिया। फिर जो हमारी सभी के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बना लिया, फिर एक मोती ऐड कर लिया। फिर जो हमारी ये एक डबल क्रोशिया है, जिस तरह हमने यहाँ पर बनाया है उसी तरह हमें यहाँ पे भी बनानी है। तीन डबल क्रोशिया बनानी है, एक डबल क्रोशिया के ऊपर एक, दो, तीन। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो इसी प्रोसेस से हमें इस लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। जो एक डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हमें यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पर ज्वाइंट कर लिया। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने यहाँ पे एक एक डबल क्रोशिया बना लिया। फिर एक मोती हमने यहाँ पर ऐड कर लिया है। फिर हमें यहाँ पे जो हमारी जो पिछले लाइन में हमने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया हमने बनाया था, पहले वाली डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है, दूसरी वाली डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर जो दूसरी नंबर की डबल क्रोशिया है उसी के ऊपर हमें तीसरी वाली भी डबल क्रोशिया बनानी है और फिर जो तीसरी नंबर की डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमें चौथी वाली डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए, पहली पर एक बनाया, दूसरी पे दो टाइम डबल क्रोशिया बनाया है और बीच में हमने यहाँ पे दो चैन बनाया, फिर तीसरी पे एक डबल क्रोशिया। फिर हमें यहाँ पर मोती ऐड करनी है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है।
ये हमने यहाँ पर बना लिया, एक मोती हमने ऐड कर लिया। फिर हमें पहली वाली डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, दूसरी पे दो, दूसरी डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर तीसरी डबल क्रोशिया दूसरी पे ही हमें बनानी है और चौथी डबल क्रोशिया हमें तीसरी डबल क्रोशिया पर बनानी है। ये देखिए इस तरह पहली पे एक, दूसरी पे दो हमने बनाया है और दूसरी डबल क्रोशिया के बाद दो चैन, फिर तीसरी डबल क्रोशिया हमने दूसरी डबल क्रोशिया पर ही बनाया और तीसरी डबल क्रोशिया पर हमने चौथी डबल क्रोशिया बनाया। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है, फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें डबल क्रोशिया बना लेनी है। तो इसी प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पर इसे ज्वाइंट कर लिया, फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमने यहाँ पर एक एक डबल क्रोशिया हमने बना लिया, फिर एक मोती हमने ऐड कर लिया है। फिर हमें यहाँ पे बीच वाली जो डिज़ाइन है हमारी, इन दो डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है, एक दो, फिर तीन चैन, फिर अगली जो दो डबल क्रोशिया है उनके ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है, एक दो, फिर एक मोती ऐड कर लेना है हमें, फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये हमने यहाँ पे सभी डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फिर हम यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर हमें जो पहली दो डबल क्रोशिया है इनके ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है, एक दो, फिर तीन चैन, फिर अगली दो डबल क्रोशिया है इन दोनों के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है, एक दो, फिर हमें यहाँ पे एक मोती ऐड कर लेना है। फिर सभी डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए इसी प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। फिर इस लाइन में हमें यहाँ पे सेम प्रोसेस से बनाना है, सिर्फ हमें यहाँ पे तीन के जगह पर चार चैन हमें लेनी है। पिछली लाइन में हमने यहाँ पे तीन चैन लिया था, इस लाइन में हमें चार चैन लेनी है और बाकी सब हमें सेम प्रोसेस से इसे हमें बनाना है। बाकी सब जो यहाँ पे हमारा सभी सेम प्रोसेस से हमें इसे बना लेनी है, सिर्फ हमें यहाँ पे तीन चैन की जगह पे चार चैन हमें इस लाइन में करनी है। तो इस प्रोसेस से हमें इसकी अगली लाइन, ये भी लाइन हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। पहले हमने यहाँ पे दो चैन बनाया, फिर तीन चैन, फिर चार चैन हमने बनाया। इस लाइन में फिर हमें यहाँ पे सेम प्रोसेस से बनानी है, चार चैन की जगह पर हमें चार चैन ही बनानी है। तो सेम प्रोसेस से हमें इस लाइन को भी कंप्लीट कर लेनी है। इस लाइन में भी हमें बीच बीच में जो हमारी है सभी में हमें चार चार चैन हमें बना लेनी है, बाकी सब हमें सेम प्रोसेस से हमें इसे बना लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर भी हमने चार चैन बनाया, यहाँ पर भी चार चैन, तीन, दो से हमने स्टार्ट किया, दो तीन चार चार, ये लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पर इसे ज्वाइंट कर लिया स्लिप स्टिच से।
फिर जो हमारी दूसरी डबल क्रोशिया है यहाँ पर भी स्लिप स्टिच, फिर तीन चैन, फिर अगली दो डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है, एक दो, ये देखिए, फिर दो चैन, ये हमने यहाँ पे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर लिया। फिर दूसरी डबल क्रोशिया पर भी हमें स्लिप स्टिच करनी है, फिर तीन चैन, फिर अगली दो डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर हमें यहाँ पर मोती ऐड करनी है। फिर इन दो डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर एक चैन, फिर जो पिछली लाइन में हमने यहाँ पे चार चैन जो हमने बनाया था इसी स्पेस में हमें तीन डबल क्रोशिया बनानी है, एक दो तीन, फिर एक चैन, फिर इन दोनों डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर ये देखिए यहाँ जो हमने यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया बनाया है, दोनों तरफ हमें एक एक डबल क्रोशिया स्किप करनी है। बीच की इन तीनों डबल क्रोशिया के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। पहली स्किप करनी है, दूसरी, तीसरी, चौथी, इन तीनों पर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है, एक दो तीन। जिस तरह हमने स्टार्टिंग में यहाँ पर पहली वाली और पांचवी वाली स्किप किया, उसी तरह सभी में हमें इस तरह यहाँ पे तीन तीन डबल क्रोशिया बनानी है। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर इन दोनों डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर बीच वाले स्पेस में तीन डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर इन दोनों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया। दोनों तरफ हमें यहाँ पर एक एक चैन बनानी है। दो डबल क्रोशिया के बाद एक चैन, फिर तीन डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर दो डबल क्रोशिया। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर पहली वाली स्किप, पहली वाली डबल क्रोशिया स्किप करनी है, दूसरी, तीसरी और चौथी पर एक एक डबल क्रोशिया। फिर एक मोती हमें ऐड करनी है। फिर सेम प्रोसेस से हमें इसे बनाना है यहाँ पे। तो इसी तरह हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमारी ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लिया। फिर दूसरे वाले पे भी हमें स्लिप स्टिच, फिर तीन चैन, तीन एक चार चैन, फिर लूप को हमें लंबा करना है। यहाँ पर हमें एक मोती ऐड करनी है। फिर ये स्टार्टिंग की दो है, यहाँ पर हमें दो डबल क्रोशिया बना लेनी है, एक एक डबल क्रोशिया। फिर यहाँ पे दो चैन, फिर पहली वाली पे एक डबल क्रोशिया, दूसरी वाली पे हमें दो डबल क्रोशिया बनानी है, एक दो, तीसरी वाली पे एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है। फिर दो चैन, फिर लास्ट की जो दो डबल क्रोशिया है इन दोनों के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है। फिर यहाँ पे हमें मोती ऐड करनी है। फिर पहली वाली स्किप करनी है, दूसरी वाली पे हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है, ये देखिए। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड करनी है। फिर हमें पहली वाली डबल क्रोशिया पर एक, इन दोनों के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर दो चैन, पिछली लाइन में हमने यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाया था, इस लाइन में हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए हमने यहाँ पर भी एक बनाया, यहाँ भी हमें एक बनानी है। फिर हमने यहाँ पे इन दोनों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लिया। फिर दो चैन, फिर पहली वाली पे एक डबल क्रोशिया, दूसरी वाली पे दो डबल क्रोशिया, एक दो, तीसरी वाली पे एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर इन दोनों के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया हमें बनानी है। ये देखिए ये हमने यहाँ पर मोती ऐड कर लिया। फिर हमें यहाँ पर पहली वाली स्किप करनी है, दूसरी वाली डबल क्रोशिया पर हमें एक डबल क्रोशिया बनानी है। फिर हमें यहाँ पर एक मोती ऐड कर लेनी है। फिर सेम प्रोसेस से हमें यहाँ पर बना लेना है जिस तरह हमने यहाँ पे बनाया है। इन दोनों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर पहली डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, दूसरी पे दो, तीसरी पर एक। हमने यहाँ पे चार डबल क्रोशिया बनाया, फिर दो चैन, फिर इन दोनों के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया। तो इस प्रोसेस से हमें ये पूरी लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस लाइन को हमें कंप्लीट कर लेनी है। इसके बाद हमें मोती की अब ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। इसके बाद फिर हमें सादी बिननी है, तो मोती हमें यहीं तक ऐड करनी है। इस वीडियो में मैं आपको यहीं तक बताऊंगी। नेक्स्ट, इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी फ्रेंड्स कि इसके आगे हमें कैसे बनाना है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है फ्रेंड्स तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, कमेंट्स करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें फ्रेंड्स। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटा घड़ी पर क्लिक ज़रूर करें कि हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, जिससे हमारा कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। अब मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.